Hello friends, welcome back to another video tutorial from KB'S Biology. Today we will discuss about totipotency in early embryonic animal cells. तो एनिमल सेल्स में किस प्रकार totipotency होती है और किस प्रकार हम उसमें study कर सकते हैं, उसमें इसके बारे में हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो देखो, जो रॉबर्ट ब्रिग्स और थॉमस, इन्होंने क्या किया, रॉबर्ट ब्रिग्स एंड थॉमस, इन्होंने फर्स्ट टाइम इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया। तो उन्होंने क्या किया, वो जो फ्रॉग है, फ्रॉग में से उन्होंने क्या किया, फ्रॉग में उन्होंने वो एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया। तो देखो, जो फ्रॉग है, फ्रॉग में ओके, जो एग जो है, egg cell, unfertilised egg cell, okay, unfertilised, unfertilised egg cell जो है, वो एग सेल से उन्होंने क्या किया, जो एग सेल रहेगी उसमें न्यूक्लियस रहेगा, ये जो न्यूक्लियस है उन्होंने रिमूव किया, न्यूक्लियस। ओके, तो ये क्या हुई, ये अनन्यूक्लिएटेड सेल हुई, अनन्यूक्लिएटेड सेल, ओके, और एग। तो ये जो अनन्यूक्लिएटेड एग सेल, उसको जो एम्ब्रियो है, फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो, तो इस फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो में क्या किया, सेल को ट्रांसप्लांट किया। ओके, ये सेल को इसमें ट्रांसप्लांट किया। तो ट्रांसप्लांट होने के बाद ये जो फ्रॉग सेल जो है, ये फ्रॉग में उन्होंने क्या किया, उसको प्लांट किया। ओके, इस एम्ब्रियो को प्लांट किया। तो जब जब फा-, फाइनली ये प्लांट करने के बाद फाइनली जो फिटस आता है, ओके, जो फिटस आता है वो फिटस क्या रहता है, नॉर्मल रहता है। क्यों? यहाँ पे देखो, जो न्यूक्लियस है वो रिमूव करने के बाद ये एबनॉर्मल होना चाहिए था, मगर यहाँ पे हुआ क्या, यहाँ पे ये अनन्यूक्लिएटेड एग सेल जो है एम्ब्रियो में ट्रांसप्लांट करने के बाद इससे ये नॉर्मल फिटस यहाँ पे क्या होता है, नॉर्मल फिटस यहाँ पे आता है। तो नॉर्मल फिटस आने का जो वजह है वो क्या है, genetic equivalence. Okay, genetic equivalence.
इक्विवेलेंस। तो ये जेनेटिक इक्विवेलेंस क्या है, जेनेटिक इक्विवेलेंस क्या है, यहाँ से जो न्यूक्लियस, न्यूक्लियर मटेरियल जो है, न्यूक्लिक मटेरियल जो है, न्यूक्लिक एसिड मटेरियल जो है, यहाँ से रिमूव किया हमने, फिर भी ये क्या हुआ, या फर्टिलाइज्ड एग से या फर्टिलाइज एम्ब्रियो सेल से ये जो न्यूक्लिक एसिड मटेरियल है, न्यूक्लिक जेनेटिक मटेरियल है और जेनेटिक मटेरियल जो है यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे नॉर्मल आ गया। तो नॉर्मल आने के बाद ये नॉर्मल जो आने की जो कंडीशन है उस कंडीशन को हम कहते हैं न्यूक्लिक और जेनेटिक इक्विवेलेंस। तो यहाँ पे जेनेटिक मटेरियल जो है वो इक्विवेलेंस कर दिया, इसीलिए उसको हम क्या कहते हैं, जेनेटिक इक्विवेलेंस कहते हैं। तो उसी प्रकार का जो एक्सपेरिमेंट है उन्होंने रिसस मंकी में किया। ओके, तो रिसस मंकी में उन्होंने क्या किया, देखो रिसस मंकी में उन्होंने क्या किया, तो रिसस मंकी में उन्होंने जो एट सेल जो है, एट सेल, ओके, रिसस मंकी, तो रिसस मंकी में उन्होंने एट सेल स्ट्रक्चर जो है ब्लास्टुला का वो फॉर्म हो चुका था। तो उन्होंने ये जो एट सेल स्ट्रक्चर जो है उस एट सेल स्ट्रक्चर से उन्होंने एक जो सेल है वो निकाली। ओके, जो एक सेल है रिमूव वन सेल। ओके, तो इसमें कितना, कितना रहता है, इसमें सिर्फ कितना सेवन सेल स्ट्रक्चर रहता है, सेवन सेल। तो ये जो सेवन सेल स्ट्रक्चर है यहाँ पे क्या किया उन्होंने, ये फिर से जो फोस्टर मदर है, ओके, फोस्टर मदर में उन्होंने प्लांट किया, प्लांट। तो ये फोस्टर मदर में प्लांट करने के बाद इसको जो जब उसका फिटस का बर्थ हो गया, ओके, जो फिटस का बर्थ होता है तो फिटस ये क्या होता है, नॉर्मल फिटस आता है, नॉर्मल फिटस का बर्थ होता है यहाँ पे। तो जो नॉर्मल फिटस का बर्थ होता है तो ये जो सेवन सेल स्ट्रक्चर जो रहता है उस सेवन सेल स्ट्रक्चर में क्या होता है, वो सेल्स ये जो वन सेल रिमूव की गई है उस सेल का मेकअप कर लेते हैं, जेनेटिक आइडेंट जेनेटिकली वो मेकअप कर लेते हैं। उसी प्रकार वो सेल का भी मेकअप कर लेते हैं, वो डिफ्रेंशिएट होता है। बाद में क्या होता है, डिफ्रेंशिएट होता है। उसी के लिए, उसी के कारण यहाँ पे क्या है, ये totipotent है। Totipotent सी totipotency का मतलब मैंने पिछले वीडियो में डिटेल में बताया है, तो आप उस वीडियो जा जाके देख सकते हो और उस वीडियो की लिंक आई बटन में भी मिल जाएंगी। तो जो सेवन सेल स्ट्रक्चर होता है, देखो यहाँ पे हमने क्या किया, वन सेल जो है फंक्शनल वन सेल यहाँ से रिमूव की है हमने। ओके, तो यहाँ पे सेवन सेल स्ट्रक्चर रह गया। तो सेवन सेल का स्ट्रक्चर है, तो ये एक सेल जो नहीं है यहाँ पे, तो नहीं होने के कारण यहाँ पे एबनॉर्मलिटी आ सकती है नहीं। तो यहाँ पे क्यों एबनॉर्मलिटी नहीं आती, क्योंकि ये totipotent सेल है। ये क्या है, totipotent सेल है। तो totipotent सेल की जो कैरेक्टरिस्टिक्स है वो मैंने बताई थी। तो ये totipotent होने के कारण यहाँ पे क्या होता है, नॉर्मल इंडिविजुअल और नॉर्मल फिटस यहाँ पे बर्थ होता है। तो इसी प्रकार क्या होता है, ह्यूमन में भी होता है। और ह्यूमन में भी क्या किया जाता है, ह्यूमन में यहाँ पे देखो जो एट सेल स्ट्रक्चर रहता है यहाँ पे ह्यूमन में, ओके, एट सेल जो स्ट्रक्चर रहता है, जो हार्मफुल सेल रहती है, हार्मफुल, तो हार्मफुल सेल जो है वन सेल वो रिमूव की जाती है और सेवन सेल स्ट्रक्चर यहाँ पे किया जाता है। तो उसी प्रकार जिस प्रकार फोस्टर मदर में उसको प्लांट किया जाता है, तो फोस्टर मदर में प्लांट करने के बाद जो नॉर्मल इंडिविजुअल का बर्थ देते हैं, तो नॉर्मल इंडिविजुअल वो totipotent होने के कारण नॉर्मल इंडिविजुअल आता है। तो ह्यूमन में भी इसी प्रकार का होता है, मगर यहाँ पे फंक्शनल और यहाँ पे हार्मफुल सेल जो होती है, हार्मफुल हार्मफुल सेल जो होती है वो यहाँ से रिमूव की जाती है और यहाँ पे नॉर्मल इंडिविजुअल आता है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.